हलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल जै मातादी आज अन्सुनेंगे दसा माता की नौवी कहानी एक गाउं में एक बढ़िया ब्रामडी रहती थी वह बहुत गरीव थी उसके एक बेटा था एक दिन हुए अपने बेटे से बोली बेटा कुछ ऐसा काम करो जिससे चार पैसे की आमंदनी हो और हम दोनों का जीवन निर्वा हो अब मेरे तो बुड़ापे के कार्ड हाथ पैरों ने जवाब दे दिया है तब उसका लड़का गाउवालों के जानवर चराने लगा एक दिन लड़का पसों को पानी पिलाने नदी पर ले गया, वहाँ पर महला इश्नान करके दसा माता का दौरा ले रही थी उनके पास एक दौरा बच गया था, उन में से एक इस्त्री ने कहा कि इस लड़के से पूछो कि यह किसका है तब एक इस्त्री लड़के के पार जाकर पूछने लगी तुमारे घर में कौन-कौन है लड़के ने बताया कि केवल मेरी बूरी मा है इस्त्री ने लड़के को एक डोरा देते हुए कहा कि तुम इसे ले जाकर अपनी माता को दे देना और कहना कि इसका पूजन और वरत करें हम तुमें सीधा और पूजा की सामगरी भी दे देते हैं इसे भी अपने माता को दे देना लड़के ने उनसे डोरा ले लिया फिर सब इस्त्रियों ने उसे सीधा भी दिया लड़का उस सामान को लेकर घर आया उसने दरवाजे से ही मा को पुकार कर कहा गटरी को उतार लो मैं बोज से दवा जा रहा हूँ उसकी मा बहुत प्रशन हुई मा ने बेटे से पूछा यह सब कहां से लाए हो लड़के ने मा को सब समाचार सुना कर दसा माता का डोरा भी दे दिया बुडिया ने डोरे को लेकर माथे से लगाया और उसी दिन से वरत करने लगी 9 दिन तक कथा खानी कहती रही 10 वे दिन उसने डोरे की पूजन की तयारी शुरू की वह दैरी के बाहर गोवर से लीप रही थी कि उसी समय एक बहुत गरीब बुडिया आकर बोली क्या कर रही हो बेहन उसने जवाब दिया कि आज मेरे घर पर दसा माता का पूजन है इसलिए लीप रही हूँ उस बुडिया रूपी दसा माता ने कहा कि मुझे बहुत प्यास लगी है थोड़ा सा पानी पिला दे इस पर लड़के की माता बोली मैं तो इस मिट्टी के बरतन से पानी पीती हूँ मेरे या लोटा लुटिया कुछ नहीं है तुमको पानी किस में भरके दूँ एक कटोरी ही मेरे घर में है पता नहीं हुए कहां पड़ी होगी जरा तुम ठेरो मैं कटोरी ले आओं तब तुमको पानी पिलाओंगी बुडिया हाथ दो कर अंदर कटोरी लेने चली गई इसी बीच दसा माता जिनोंने बुडिया का रूप धार कर रखा था उसके मटके रखने की जगे पर एक सोने का घड़ा रखकर अंतरध्यान हो गई बुडिया कटोरी लेकर मटके के पास गई वहाँ सोने का घड़ा देखकर घवराई मुझ पर बुडापे में चोरी का नाम लगेगा मैं चोर कहलाऊंगी वह इस चिंता में दसामाता रूपी बुडिया को खोजने निकली तब तक उसका लड़का भी घर आ गया था उसने मा से पूछा तुम किसे खोज रही हो उसने बताया अभी सीड अवस्था वाली बुडिया आई थी और यहां सोने का घर रख कर ना जाने कहा चली गई लड़के ने बताया वो ही तो दसामाता थी उन्होंने तुमको यह घर दिया है दुबारा फिर कभी हुए आए तो उसके स्वागत में कोई कमी नहीं रखना और उनकी आग्या का पालन करना जब तुम नदी पर नहाने जाओ तो तुमें नदी घाट पर जो भी चीजे मिलें उसको दसामाता का दिया हुआ प्रशाश शमच कर ले आना किसी से यह पूछताच मत करना कि यह किसकी चीज है यह कहां से आई है बुडिया नदी में नहा कर बाहर निकली तो उसे सोने का घड़ा भरा दिखाई दिया और उसके पास ही अच्छे वस्तर रखे थे बुडिया ने कपड़ों को पहन लिया और घड़े को हाथ में लेकर चलने की तैयारी की कि चार कहार एक डोली लेकर उसके पास आए कहारों ने उसे डोली में बैटने को कहा बुडिया जब घर पहुँची तो उसने देखा कि वहां तो एक आलिसान महल खड़ा है बुडिया महल के अंदर चली गई वहां उसने स्रद्धा पूर्वक और भक्ति भाव से दसा माता के डोरे का पूजन किया और हाथ जोड़कर वरदान मांगा कि जिस प्रकार तुमने मुझे संपत्ति दी है उसी प्रकार मेरे घर एक सुसील बहु और भी आ जाए तभी यह सब सोबा देगा कुछ दिनों बाद लड़के का विवा हो गया और बहुत ही शुंदर वा सुसील बहु बुडिया के घर आ गई बुडिया ने दोवारा दसा माता से वर मांगा कि जैसे मेरे बहु बेटे सुसील और सज्जन है उसी प्रकार के मैं पात्र पाऊं कुछ दिनों बाद बुडिया के यहां एक पोत्र रूपी रतन पैदा हुआ एक दिन बुडिया ने अपनी बहु को पास बैठा कर समझाया कि मेरी यह सब संपत्ति दसा माता की प्रदान की हुई है उन्हीं की क्रपा से तुम इस घर में आई हो मेरे नहीं रहने के बाद य उसको तुम भी अवश लेना और शद्धा पूर्वक उसका पूजन करना जब भी तुमारे उपर संकट के बादल घिर जाएं तो सुहागिनों को नियोता देना दसा माता की क्रपा से तुमारी सब इच्छाएं पूरी होंगी कुछ दिनों के बाद बुडिया का शरगवास हो गया दसा माता ने सोचा की बुडिया के घर चल कर देखना चाहिए कि उसकी बहुत सास की वचनों का पालन करती है या नहीं एक दिन दसा माता बुडि विकारन का वेस रखकर उसके घर गई उसे देखते ही बहु खड़ी हो गई उसके पाउच हुए और बालक को उसकी गोद में डाल दिया उसकी सरद्धा भक्ति भाव से दसा माता बहुत ही प्रशन हुई उन्होंने आशरवात दिया कि तेरी धर् कल्यार करेंगे बंडार भरपूर रहेगा तू जो इच्छा करेगी हुए तुझे अवश्य प्राप्त होगा दसा माता ने जैसी क्रपा बुडिया ब्रहमडी पर की वैसी ही क्रपा सब भक्त जनों पर बनी रहे तो फ्रेंड्स आपको यह कथा कैसी लगी कमेंट करके करना हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बेल आइकन को प्रेस करना कमेंट में जै हो दशामाता जै माता दी अवश्य लिखना धन्यवाद जै हो दशामाता